The Amazing Spider-Man Movie में जब Gwen Stacy की मौत होती है तब आप Clock Tower को बहुत ही तेजी से घुमते हुए देखते हो जिसके बाद घड़ी के काटे 121 पे आके रूख जाते हैं जोकी एक रेफरेंस था The Amazing Spider-Man के Comic Book को लेके क्योंकि The Amazing Spider-Man Comic Book 121 के इशू में Gwen Stacy की मौत होती